बाई राहूल मैं तो इस जॉब से परिशान हो चुका हूँ ना सैलरी बढ़ाते हैं ना प्रमोशन करते हैं ऐसी जॉब मैं तो इतना खुश और कॉन्फिडेंट क्यों है भाई भाई मुझे जॉब की टेंशन नहीं है मैं ओफिस के बाद थोड़ा टाइम निकाल कर नेटवर्क मार्केटिंग कर रहा हूँ पहले मुझे नेटवर्क बनाना नहीं आता था फिर मुझे मेरी कमपनी के लीडर्स ने कस्टमर और टीम कैसे बनाते हैं ये सिखाया अब जब मै आफिस में हूँ तब भी कोई न कोई काम करता है तो थोड़ा कमिशन आ जादा है जैसे जैसे नेटवर्क बड़ा होगा वैसे वैसे कमिशन भी जादा आएगा कोई टार्गेट नहीं है और सबोर्ट पूरा मिलता है नेटवर्क मार्केटिंग नेटवर्क मार्केटिंग तो फरजी होती है यार, स्कैम है ये तो, अच्छा स्कैम ऐसा क्यों भाई समझाओ जरा, अरे इसमें उपर उपर वाले तो पैसा कमाते हैं, वो गोले स्ट्रक्चर बनाने है न, जो उपर होगा वो जादा कमाते हैं, और नीचे वाले को कुछ मिलता नहीं है, पहली बात तो है, 2020 में इंटरनेट के जमाने में जहां सारी जानकारी मौझूद है, वहां कोई बेवकूफ ही ऐसी बाते कर सकता है, चल कोई बात नहीं, फिर भी ये बता हमारी कमपनी में सबसे उपर कौन है, मालिक है, फिर उसके नीचे कौन है, CEO है, अच्छा फिर उसके नीचे, उसके अच्छा अब ये बता हमारी कमपनी में सबसे जादा पैसे कौन कमाता है, ओवियसली हमारा मालिक, तो भाई सबसे बड़ी फरजी तो हमारी कमपनी है, जहां पर हम जॉब कर रहे हैं, एक अच्छी नेटवर्क मार्केटिंग कमपनी में जो नीचे है, वो भी उपर वाले स जादा पैसे कमा सकता है, लेकिन गावर्मेंट में तो इतनी कमपनी बंद कर दी हैं, कईयों पे तो केस चल रहे हैं, जिस कमपनी में बिना प्रोड़क्ट और सर्विस के पैसों का लेंदेन होता है, वो फरजी होती है, इसलिए उन पर मनी लॉंडरिंग के केसेज हो जाते ताकि सरकार काले धन और गलत मनी रोटेशन को बंद कर सके, वैसे ये बता जो फैक्टरी थी नोईडा में, जहां 5000 लोग काम करते थे, वो भी तो बंद हो गी है, फिर तो सारी फैक्टरी बंद हो जानी चीए, यार बात तो तेरी सही है, लेकिन मेरा कजन है, वो बोलता है क अब ये कैसी बाते कर रहा है, वो एंजीनियर है ना कि डॉक्टर, तो भाई एंजीनियर होकर अगर मार्केटिंग और मैनेजमेंट के बारे में जानते हैं, तो डॉक्टरी भी कर ही लेंगे, no disrespect to anyone, लेकिन जो डॉक्टर है वो डॉक्टर है, जो वकील है वो वकालत जानता जो प्रॉक्टरी डिलर है वो रियल स्टेट के बारे में जानता है, दरसल यहाँ पर पूरी जानकारी ना होने की वज़े से लोग ये बातें करते रहते हैं, तो खुदी बता कॉमर्स का टीचर केमेस्ट्री कैसे बढ़ा देगा, बात तो तेरी सही है, लेकिन यहाँ कुछी लोग पैसे कमाते हैं, कुछ तो 4-5 साल लगा कर भी कुछ नहीं कमा पाते हैं, नेट्वाग मार्केटिंग की कोई डिगरी नहीं होती है, अठार साल से उपर का हर एक आदमी किसी भी एजुकेशनल बेक्ग्राउंड के साथ इसे कर सकता है, पहले ही दिन कोई पैक्टिंग लीडर्शिप जैसी चीजें जो MBA में नहीं सिखाई जाती है, वो यहां सीखता है, लाखों रोपे ना लगा कर कोई कुछ हजार से अगर 4 सालों में इस काबिल हो गया कि उसको किसी जॉब के लिए बटकना नहीं पड़ेगा, पैसे नहीं मागने पड़ेंगे वो ऐसी काबिलियत पैदा कर लेता है कि अंजान शेहर में जाकर भी बिजनस कर पाए, तो पैसा वो कमा ही लेगा, लेकिन लोग जो फेल हुए हैं उनको देखते हैं, अगर लाखों लोगों ने पैसे नहीं कमाए तो लाखों लोगों ने करूरों भी कमाए हैं, और वैसे क्या सारे सिंगर सेलिबरेटी हैं, क्या सारे पॉलिटीशन्स मुख्यमंत्री हैं, क्या सारे प्रॉपर्टर डीलर अमीर हैं, क्या सारे वकील विलास में रहते हैं, क्या सारे बिजनसमें अंबानी की तरह बन चुके हैं, क्या सारे इनोवेटर्स स्टीव जॉप्स बन चु जो सही तरीके से मेहनत करते हैं फिलाल तो मेरी बात नहीं समझेगा अभी अपना काम कर बस किसी दूसरे को बिना करे ये मत बोलना कि नेकवर्ग मार्केटिंग स्कैम होती है और आप सब का वीडियो को लास तक देखने के लिए धन्यों